नमस्कार कसिस न्यूज में आपका स्वागत है मैं हूँ अनुराग इस वग की सबसे बड़ी ख़बर सामने आ रही है जी हाँ लैंड फॉर जॉब इस कैम में लालू परिवार पूरी तरह से फस्ता दिख रहा है लालू यादो की तीन बेटियों के हाँ इडी पहुंची है इडी ने लालू के करीवी जिनका पटना में जो अबुदोजाना आरजेटी के पूर्व बिधायक है उनके यहां भी छापे मारी कर रही है जो ख़बरे आ रही है कि राची से लेकर दिल्ली और पटना तक लगबग 15 ठीकानों पर छापे मारी की जा रही है जो लालू जमीन के मामले में मिसाभरती का नाम उसमें सामिल है उनके खिलाबी सम्मण जारी है उसके अलाबा जो और तीन बेटिया है उनसे पूछ ताच की जा रही है आपको बताएं लालू यादो की बेटी हेमा रागणी और चंदा के यहां भी डी के छापे मारी हो रही है और परिवार है वो सिकंजे में कस्ता चला जा रहा है बड़ी खबर है दरसल पटना से जो पहुंची है चापे मारी चल रही है और इस बीच खबर आने लगी कि इडी ने तमान उन ठीकानों पर दविश दी है जो लालू यादों से दुड़े हुए हैं इनमें लालू यादों की तीन बेटियों के घर भी इडी पहुंची है तो बड़ी कबर है इस वक्त की जिस तरह लूप जाल हुए है दो जो यूपी एस सरकार में रेल मंत्री थे और उस वक्त का यह मामला है उन पर आरोप जीता है तरह से फस रहा है हम आपको बताएं कि हेमा रागनी और चंदा के घर में भी चापे मारी हो रही है हलाकि इस मामले में एडी ने अभी तब अधिकारिक तोर पर कुछ भी नहीं बताया है और एडी जो है फिलहाल चापे मारी कर रही है तो लालुयादों को सबसे करीवी लोग दोजाना तो वो कहा जा रहा है और कथित तोर पर ये कहा जा रहा था कि यह लालू परिवार का मौल है और फसी केज से जुड रहा थी और मौल के konstructureों पर उस के सबसे बड़ी खवर राची में में च्छापने मारी मुंबई में भी चापने मामले को लिया है और बने जो पहुची है जो नाम्रीआजों कि तीन बेटियां हें राघनी छंदा और हेमा इन तीन बेटियों के घर में इड़ी पहुंची है और इस मामले में यह जो होटाला है इस मामले में पूस्ताच कर रही है आगे क्षूस निकल कर सामने आता है यह देखना दिल्चस्प होगा लेकिन फिलाल गहमा गहमी बने हुई है दिल्ली से लेकर पटना और राची और मुंबई तक बने रहे है कसी सिन्नी उच के साथ तमाम कबरों से आपको अब्डेट रखेंगे फिलाल के लिए इतना ही धन्यवाद